Hello friends, welcome to our channel MNP knowledge school. तो साल 2023 में आपको ज़्यादा रिटर्न कहाँ मिल रहा है, बैंक में एफडी कराने से या POST OFFICE में time deposit में पैसा जमा करने में? आपके लिए क्या होगा बेहतर, इस वीडियो में हम जानेंगे। कुछ प्रमुख बैंकों के एफडी के रेट्स देखेंगे, POST OFFICE के time deposit के ब्याज दर को देखेंगे, फिर कंपेयर करेंगे कि ज़्यादा आपको प्रॉफिट कहाँ पे होगा। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब जरूर कर लें और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो देखिए, बैंक में हम एफडी कराते हैं, निश्चित समय के लिए जो है कुछ पैसा हम फिक्स कर देते हैं। उसके बाद एक निश्चित अवधि के बाद हमें कुछ ब्याज दर उसमें जोड़कर मिल जाता है। इस वीडियो में हम बैंक की जो एफडी होती है एक साल के लिए, दो साल के लिए, तीन साल के लिए और पाँच साल के लिए, उस पर देखेंगे। देश के पाँच प्रमुख bank, State Bank of India, Punjab National Bank, HDFC Bank, ICICI Bank और बैंक ऑफ बड़ौदा में आपको क्या ब्याज दर मिल रहा है। वहीं time deposit भी POST OFFICE द्वारा किया हुआ एक प्रकार का एफडी है और इसमें भी आप एक निश्चित अवधि के लिए पैसा लगाते हैं और उसमें भी आप रिटर्न पा सकते हैं। तो इस वीडियो में ये भी जानेंगे कि POST OFFICE की जो time deposit है उसमें ज़्यादा ब्याज दर है या फिर बैंक में एफडी कराने में। तो तुरंत बिना समय गंवाए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले आप देखिए जो POST OFFICE का time deposit है उसमें अगर आप एक साल की एफडी कराते हैं तो 6.8% का ब्याज दर है। दो साल की एफडी में यानी दो साल की time deposit में 6.9% की ब्याज दर है। तीन साल की time deposit में सात परसेंट यानी सेवन परसेंट का जो है इंटरेस्ट आपको मिलेगा और पाँच साल की time deposit में आपको साढ़े सात परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। एसबीआई की बात करें तो एक साल की एफडी में 6.8%, दो साल की एफडी में सात परसेंट, तीन साल की एफडी में साढ़े छः परसेंट और पाँच साल की एफडी में भी साढ़े छः परसेंट का ब्याज मिलेगा। यानी कि POST OFFICE में जो time deposit होता है उसका ब्याज दर एसबीआई से ज़्यादा है अगर आप पाँच साल की जो है फिक्स्ड इन्वेस्टमेंट की बात करें। पीएनबी पे आ जाते हैं, पंजाब नेशनल बैंक पे एक साल की एफडी पे 6.8%, दो साल की एफडी पे 6.8%, तीन साल की एफडी पे सेवन परसेंट और पाँच साल की एफडी पे साढ़े छः परसेंट। अगर प्राइवेट बैंक की बात करें, एचडीएफसी बैंक एक साल की एफडी पे 6.6% का ब्याज दे रही है, दो साल की एफडी पे सेवन परसेंट का, तीन साल और पाँच साल की एफडी पे भी आपको सात परसेंट यानी सेवन परसेंट का ही ब्याज मिल रहा है। आईसीआईसीआई बैंक की बात करें तो एक साल की एफडी पे 6.7%, दो साल की एफडी पे 7.1 परसेंट, यानी कि एचडीएफसी बैंक से ज़्यादा आपको आईसीआईसीआई बैंक दे रही है दो साल की एफडी पर। और तीन और पाँच साल की एफडी पे सेवन परसेंट का ब्याज मिल रहा है। और बैंक ऑफ बड़ौदा की बात करें तो एक साल की एफडी पे, दो साल की एफडी पे और तीन साल की एफडी पे 6.75 परसेंट और पाँच साल की एफडी पे साढ़े छः परसेंट का ब्याज मिल रहा है। यानी कुल मिला के दो तीन चीज़ें बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं कि POST OFFICE के TIME DEPOSIT में अगर आप पाँच साल तक के लिए पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है, वो है साढ़े सात परसेंट। और अगर प्राइवेट बैंकों की बात करें तो आईसीआईसीआई बैंक दो साल की एफडी में 7.1 परसेंट का ब्याज दे रही है। तो यहाँ पे आप साफ-साफ क्लियर है कि कंपैरिजन करें तो POST OFFICE की जो TIME DEPOSIT का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो ज़्यादा है। तो ये था आज का वीडियो। इसमें एक चीज़ और समझ लेते हैं जल्दी से कि अगर हम POST OFFICE में पाँच साल के लिए पैसा लगाते हैं तो पैसा नौ साल और छः महीने में डबल होगा। वहीं अगर बैंक की ब्याज दर को हम सेवन परसेंट माने तो दस साल और तीन महीने में डबल होगा। यानी कि बैंक के मुकाबले POST OFFICE में आपका पैसा नौ महीने पहले डबल हो जाएगा। तो वीडियो अच्छा लगा उसको लाइक करिए, लोगों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।